सबी शाओमी यूजर्स हर साल MIUI के नए अपडेट्स का वेट करते हैं और हर साल MIUI के नए वर्जन्स के साथ यूजर्स नए नए इंट्रेस्टिंग फीचर्स यूज कर पाते हैं अब MIUI 10 के बाद यूजर्स बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं MIUI 11 का तो आईए बात करते हैं MIUI 11 के नए फीचर्स के बारे में और साथी साथ मैं आपको बताऊंगा MIUI 11 के रिलिस डेट और एलिजिबल डिवाइसेज के बारे में तो आपके डिवाइस में MIUI 11 का अपडेट आएगा या नहीं जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखते रहे हैं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार कोई वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि MIUI 11 से रिलेटेट सभी फ्यूचर अपडेट में आपको दे पाओ तो इसी के साथ मैं हूराज और आईए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले बात करेंगे क्विक प्रिव्यू यानि की वीडियो में क्या क्या होने वाला है सबसे पहले हम बात करेंगे MIUI 11 में क्या क्या नए फीचर होंगे उसके बाद बात करेंगे MIUI 11 के रिलीज डेट के बारे में यानि कि कब तक MIUI 11 इंडिया में आएगी और उसके बाद बात करेंगे supported devices के बारे में MIUI 11 में हमें काफी सारे नए features और design changes देखने को मिलेंगे अब जो MIUI 10 है वो basically 16 is to 9 और 18 is to 9 aspect ratio वाले displays के लिए design है तो MIUI 11 में आपको इसके साथ जो notch है उसके लिए भी support देखने को मिलेगा MIUI 11 Android Pie 9.0 based होगी जिससे आप Android Pie के कुछ interesting features भी use कर पाएंगे और जो overall experience है वो भी काफी अच्छा होगा MIUI 11 में आपको नए navigation gestures देखने को मिल सकते हैं जो Android Pie based होगे यानि के आपको यहां Android Pie की ही तरह नया navigation bar देखने को मिलेगा तो अगर आपको Android Pie में introduced किया गया नया navigation bar पसंद है तो यही same चीज आप MIUI 11 के साथ भी experience कर पाएंगे MIUI 11 में आपको MIUI 10 की ही तरह AI का support भी देखने को मिलेगा पर MIUI 11 के साथ यह काफी improved होगा यह जो AI support है यह आपके battery life को optimize करेगा यानि कि जो apps आप regularly यूज करते हैं उन्हें ज्यादा priority होगी और जो apps आप कम यूज करते हैं उन्हें कम priority होगी अब जो apps आप rarely या कम यूज करते हैं उन apps का background battery consumption AI controlled होगा जिससे आपको आपके smartphone में काफी अच्छी battery life देखने को मिलेगी साथी साथ जो apps आप regularly यूज करते हैं यानि कि जीन apps की priority ज्यादा हैं वो apps आपके लिए readily available होंगे जिससे आपको fast app opening time देखने को मिलेगा जिससे आपका overall experience काफी quick और smooth होगा जो अगला feature MIUI 11 के साथ आएगा वो है better memory and RAM management MIUI 11 में आपको अच्छा RAM optimization देखने को मिलेगा जिससे आपका multitasking experience काफी अच्छा होगा साथी साथ आपका जो gaming experience है वो भी काफी अच्छा होगा क्योंकि अच्छी amount में आपकी RAM free होगी इसके अलावा आपको यहां Android Pie का digital well-being feature भी देखने को मिल सकता है यानि कि MIUI 11 में आप अपने smartphone usage को अच्छे से monitor कर पाएंगे तो आप कितना time अपने smartphone को use करते हैं, कौन-कौन से apps कितने time तक use करते हैं कितना time internet use करते हैं, या calls पर कितना time spend करते हैं यह सभी चीज़े आप MIUI 11 में अच्छे से monitor कर पाएंगे इसके अलावा MIUI 11 में आपको नई MIUI themes देखने को मिलेंगी साथी साथ new accessibility options, screenshot options, new status bar, recent panel, home screen layout और overall design में भी काफी सारे changes आपको यहाँ देखने को मिलेंगे अब बात करते हैं कि कब तक आप MIUI 11 इंडिया में expect कर सकते हैं यानि कि बात करते हैं MIUI 11 के release date के बारे में तो जो MIUI 10 का update था, वो 1 July से चाइना में मिलना शुरू हो गया था हाला कि यह MIUI 10 का beta rollout ही था और अगर बात करें इंडिया की, तो इंडिया में October और November के around stable MIUI 10 updates मिलना शुरू हो गया था तो MIUI 11 के साथ भी कुछ ऐसा ही होगा MIUI 11 सबसे पहले चाइना में launch होगा और उसके बाद launch होगा इंडिया में तो कुछ नए rumors के according, MIUI 11 October 2019 में इंडिया में rollout होना शुरू हो जाएगा जो अभी काफी दूर है अगर बात कर सपोर्टेड डिवाइसेज की, तो यहाँ स्क्रीन पर जो जो डिवाइसेज है, उन्हें confirm MIUI 11 का update मिल जाएगा आप वीडियो पॉज करके इसे चेक कर सकते हैं, या उस like बटन के नीचे description box में भी आपको इन डिवाइसेज की लिस्ट देखने को मिल जाएगी अगर आपका डिवाइस इस लिस्ट में नहीं है, तो कोई बात नहीं, ये एक बहुत ही initial लिस्ट है, और इस लिस्ट में और भी डिवाइसेज एड होंगे पर अगर आपको एक rough idea चाहिए, तो अगर आपका डिवाइस 2019, 2018 या 2017 में भी लाँच हुआ था, तो आपके डिवाइस को MIUI 11 का update मिलने के बहुत ज्यादा chances है पर इससे पहले लाँच हुए डिवाइसेज में MIUI 11 का update मिलना थोड़ा मुश्किल है दोस्तो अगर इस लिस्ट में all devices add होते हैं, तो वैसे मैं description box में mention कर दूँगा और list भी update कर दूँगा, तो description box चेक करना मत भूलिए हाँ पर उसके लिए आपको सबसे पहले चैनल को subscribe करना होगा, साथी साथ उस bell icon को भी प्रेस करना होगा ताकि जब भी मैं MIUI 11 से related कोई video upload करूँ, तो उसका notification आपको मिल पाए अगर आपको अब भी MIUI 11 से related कोई doubt है, तो आप मुझे वो comment section में पूछ सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है, helpful लगा है, तो वीडियो को कर दीजे like अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया, तो आपको पताए है क्या करना है, सिर्फ वो reason हमारे साथ share करिए, ताकि अगले वीडियो में हम उसका ध्यान रख पाए दोस्तो जाती जाती चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथी साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस करिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें, तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख पाए तो दोस्तो आज इस वीडियो में बस इतना ही, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं हूराज और मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में